तो आपको ये जो दो सवाल थे CAPF 2021 and CDS 2021 के, ये दो सवाल आपको हिंट देते हैं कि यूपीएससी के सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के प्री में भी कुछ ऐसा सवाल फ्रेम करके पूछ लिया तो आधे से ज्यादा लोग, 90% लोगों को नहीं पता ये चीजें, क्योंकि हम ट्रेडिशनली ये चीज नहीं पढ़ते हैं। क्योंकि सीडीएस एंड सीएपीएफ में पूछा गया इसलिए मैंने आपको पढ़ाया। अब आप समझ रहे हैं हम क्या कर रहे हैं। नेक्स्ट हेडिंग डालिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है, GDP potential. What is potential? Potential का मतलब होता है कि मैं एक दिन में कितना काम कर सकता है। लेट्स से मुझे एक घंटे में मैं बा-, 10 घंटे पढ़ सकता हूं, दैट इज माई पोटेंशियल। लेकिन मैं पढ़ता कितना हूं? सिर्फ 4 घंटे, दैट इज माई एक्चुअल। तो लेट्स से कि मैं पूरे देश में डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर लेट्स से मैं 10 केजी और लेट्स से 10 लाख रुपीस का गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस कर सकता हूं, कर सकता हूं। ये मेरा पोटेंशियल है दस लाख, 10 लाख करोड़ का गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करने का। पर मैंने किया कितना प्रोड्यूस? 4 लाख करोड़ रुपीस का। तो actual GDP and GDP potential they can be a different place, they can be a different place. तो जीडीपी पोटेंशियल क्या है? हाईएस्ट और maximum output that a country can produce using the available labor and capital. याद है, labor and capital, they are the factor of production at a constant inflation rate. तो जीडीपी पोटेंशियल का मतलब है कि अपने देश का पूरा लेबर, पूरा कैपिटल, पूरा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन झोंक दिया, पूरे दम लगाकर झोंक दिया, तो कितनी मैक्सिमम जीडीपी पहुंच सकते हैं, कितनी मैक्सिमम वैल्यू क्रिएट कर सकते हैं। लेट्स से एक इंडस्ट्री में 10 मशीनें हैं, 10 मशीनों को पूरा लगा दिया, सारे लोगों को लगा दिया और पूरी कैपेसिटी से काम कर रहे हैं, तो कितना गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर पाएंगे? तो जीडीपी पोटेंशियल इज, जीडीपी के कितना पोटेंशियल हो सकता है, कितना अगर मैं पूरी दम लगा दूं, सभी लोग मेरे सारा अच्छा काम करने लगे, तो मैं कितना जीडीपी पोटेंशियल, कितनी मैक्सिमम आउटपुट ले जा सकता हूं, कितना ज्यादा प्रोड्यूस कर सकता हूं। तो जरूरी है ना, एक्चुअल जीडीपी कम और जीडीपी पोटेंशियल ज्यादा हो सकता है, तो उसको बोलते हैं जीडीपी गैप। तो मेरे, मैं 10 घंटे पढ़ सकता हूं, पढ़ा मैंने 8 घंटे, तो 2 घंटे का गैप नहीं आ गया। सिंपल लिखा आपने, ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जीडीपी पोटेंशियल, इसके ऊपर सवाल भी पूछ चुका है मेंस में। तो what is GDP potential? Highest और maximum output that a country can produce using the available labour and capital. Understood? Yes, got this point. ये तो सिंपल था, एक्चुअल जीडीपी और जीडीपी पोटेंशियल के बीच का जो गैप है उसे जीडीपी गैप बोलते हैं। अब एक बात समझिए, एक बात समझिए, मेरे पास लेट्स से जीडीपी पोटेंशियल, मेरी पोटेंशियल मुझे लगा कि 15 या 15 जनवरी को मेरा पोटेंशियल है कि मैं 10 घंटे पढ़ाई करेगा, लेकिन पढ़ते पढ़ते मैं एकदम मदहोश हो गया, एकदम एकदम मजे में आ गया और मैं 12 घंटे पढ़ डाला। तो क्या मैं अपने पोटेंशियल से ऊपर जा सकता हूं? Answer is yes. लेकिन मैंने सोचा था कि मैं 10 घंटे पढ़-, पढ़ूंगा, ये मेरा पोटेंशियल है, मैं 10 घंटे पढ़ सकता हूं। क्या मैंने सिर्फ 8 घंटे पढ़ा, क्या मैं अपने पोटेंशियल से नीचे आ सकता हूं? Answer is yes, answer is yes. Which means, which means कि क्या मैं पोटेंशियल से ज्यादा परफॉर्म कर सकता हूं? यस। पोटेंशियल से कम परफॉर्म कर सकता हूं? यस।
तो अगर पोटेंशियल जीडीपी है उससे ज्यादा आपकी रियल जीडीपी, आपकी रियल जीडीपी जो जीडीपी आपने की उस ईयर में वो ज्यादा आ गई जितना आपने सोचा था, तो इस गैप को बोलते हैं INFLATIONARY GAP। इस गैप को बोलते हैं INFLATIONARY GAP। और अगर आपने जो आपकी रियल जीडीपी है आपने जितना सोचा था उससे कम है, इसको हम बोलते हैं RECESSIONARY GAP। हम INFLATIONARY वर्ड यूज क्यों कर रहे हैं, INFLATIONARY क्यों बोल रहे हैं? इन्फ्लेशन का मतलब होता है कुछ चीज बढ़ जाना, इंक्रीज होना। जब इन्फ्लेशन क्या होता है, आज 10 रुपए की चीज है, कल 12 की हो गई, ज्यादा हो गई, इस ज्यादा को बोलते हैं इन्फ्लेशन। इसलिए उस इंक्रीज वाले सेंस में यहां पर यूज किया गया INFLATIONARY GAP। इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि हमने मैक्सिमम, मेरा पोटेंशियल था 10 आवर्स का, मैंने 12 आवर्स का लिया। मेरी जीडीपी का पोटेंशियल था कि मैं 10 लाख करोड़ रुपीस का प्रोडक्शन करूंगा, मैंने 12 लाख करोड़ रुपीस का प्रोडक्शन कर लिया। ये 2 लाख करोड़ का प्रोडक्शन किया, ये इन्फ्लेशन भी हो गया, जितना सोचा था उससे ज्यादा बढ़ गया। इन्फ्लेशन मतलब इंक्रीज होना। एंड रिसेशन का मतलब क्या होता है? रिसेशन मतलब कम हो जाना। तो पोटेंशियल जीडीपी जितना मैंने सोचा था उससे मैं कम रहा। तो अगर आप सोचो कि आप कल का प्लान बना रहे हो, नेक्स्ट डे का प्लान बना रहे हो, और आप सोचोगे कि 10 घंटे पढ़ूंगा मैं कल, और आपने पढ़ लिए 12 घंटे, ज्यादा पढ़ लिया तो INFLATIONARY GAP, और आपने 8 घंटे पढ़ लिए तो इसको बोलेंगे RECESSIONARY GAP। आपने सोचा था कि आप 10 घंटे पढ़ेंगे, पर एक्चुअल कितना पढ़ा? एक्चुअल 8 पढ़ा तो RECESSIONARY GAP, 12 पढ़ लिया तो INFLATIONARY। इन्फ्लेशन क्यों बोल रहे हैं, याद रखना मेरा मुंह से, इन्फ्लेशन क्यों बोल रहे हैं? इन्फ्लेशन मतलब इंक्रीज होना, रिसेशन मतलब ढीला हो जाना, कम हो जाना, स्लो हो जाना। तो इस फिगर को ऐसे बना लीजिए तो आपको ये दोनों टर्म याद रहेंगे। पोटेंशियल जीडीपी, रियल जीडीपी अगर पोटेंशियल जीडीपी से ज्यादा है तो INFLATIONARY GAP है, अगर रियल जीडीपी पोटेंशियल जीडीपी से कम है तो RECESSIONARY GAP है। क्लियर है यहां तक? अंडरस्टूड दिस मच? तो पोटेंशियल जीडीपी से ज्यादा जीडीपी निकल आई तो INFLATIONARY GAP, पोटेंशियल जीडीपी से कम जीडीपी है रियल तो RECESSIONARY GAP। ये रियल जीडीपी क्या है, नॉमिनल जीडीपी क्या है, ये आगे समझेंगे, पर अभी सिंपल समझने के लिए रियल जीडीपी को एज जीडीपी ट्रीट करो भी, तो पोटेंशियल जीडीपी से ज्यादा रियल जीडीपी INFLATIONARY GAP, कम है तो RECESSIONARY GAP। यस, क्लियर है? चलिए आइए यूपीएससी सीडीएस के इस क्वेश्चन पर, इसलिए पढ़ाया था आपको। अब आप जवाब देंगे सर, पोल करता हूं मैं क्रिएट। एक इंसान ने फिर भी गलत आंसर दे ही दिया। हाँ, मैं इतनी जान लगा के जो पढ़ा रहा हूं तुमको, ऐसा मत करो यार, ढंग से सुनो, इतनी शिद्दत से पढ़ा रहा हूं, शिद्दत से पढ़ो। 90% प्लस एफिशिएंसी चाहिए तुम्हारी एग्जामिनेशन में, ये गलतियां मत करो। The situation where equilibrium levels of real GDP fall short of potential GDP is known as, is known as RECESSIONARY GAP। UPSC CDS 12021 का सवाल है। फॉल शॉर्ट, कम हो जाना, जो पोटेंशियल है उससे कम रह जाना, इसको क्या बोलते हैं? RECESSIONARY GAP। आइए यूपीएससी सीएपीएफ का एक सवाल, अमाउंट बाय विच, इसका आंसर आप चैट में दे सकते हैं, amount by which the equilibrium of real GDP exceeds the full employment level of GDP is called, इसको क्या बोलते हैं? RECESSIONARY GAP is a type of GDP gap. Saurabh यार कैसी बातें कर रहे हो?
जीडीपी गैप, RECESSIONARY GAP, वो भी तो गैप ही है ना, is a type of a GDP gap. ठीक है, answer is INFLATIONARY GAP. Very good, that's great everyone, great great great. हाँ, तो आपको ये जो दो सवाल थे CAPF 2021 एंड CDS 2021 के, ये दो सवाल आपको हिंट देते हैं कि यूपीएससी के सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के प्री में भी कुछ ऐसा सवाल फ्रेम करके पूछ लिया तो आधे से ज्यादा लोग, 90% लोगों को नहीं पता ये चीजें, क्योंकि हम ट्रेडिशनली ये चीज नहीं पढ़ते हैं। क्योंकि सीडीएस एंड सीएपीएफ में पूछा गया इसलिए मैंने आपको पढ़ाया। अब आप समझ रहे हैं हम क्या कर रहे हैं। तो अब आप समझिए मैं आपको पूरे कोर्स में करने क्या वाला हूं। कुछ कॉन्सेप्ट पढ़ाकर मैं उसके जवाब पूछूँगा और कुछ क्वेश्चन से समझेंगे कि क्या पढ़ना है। अंडरस्टूड? यस। तो जीडीपी समझा, जीएनपी समझा, पोटेंशियल जीडीपी समझा, रियल जीडीपी अगर पोटेंशियल जीडीपी से ज्यादा है INFLATIONARY GAP, कम है तो RECESSIONARY GAP. दो टर्म समझे जिनका नाम था INFLATIONARY GAP and RECESSIONARY GAP. Yes.